हेलो एवरीवन, मैं Ekta Singh अपने YouTube channel Kamlapati biology classes में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए 11th क्लास के फर्स्ट चैप्टर जीव जगत को स्टार्ट करने वाली हूँ। इसमें मैं आपको जीव क्या है, जीवन क्या है, जीवों के लक्षण आदि टॉपिक्स को एक्सप्लेन करने वाली हूँ। और ये मेरे फर्स्ट चैप्टर का Part-1 वीडियो है और Part-2 वीडियो मैं मंडे को लेकर आऊँगी, तो इसलिए मेरे आज की वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए, जिससे एक भी इम्पोर्टेंट पॉइंट मिस ना हो सके। और 11th क्लास के बायोलॉजी सिलेबस की पूर्ण जानकारी के लिए आप मेरी पहली वीडियो को लास्ट तक देख सकते हैं। मेरी पहली वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लेकिन आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे मेरी आने वाली हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और मेरा आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं, जिससे मैं नेक्स्ट टॉपिक के वीडियो को Part-2 में अच्छे से रिप्रेजेंट कर सकूं। तो अब स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने अपनी ये स्लाइड ओपन की हुई है। फर्स्ट चैप्टर है हमारा The Living World, ठीक है, The Living World, इसे हिंदी में कहते हैं जीव जगत, ठीक है। तो अब हम सबसे पहले बात करेंगे इंट्रोडक्शन ऑफ लिविंग वर्ल्ड की, यानी कि जीव जगत के परिचय की, कि जीव जगत है क्या, कहते किसे हैं, ठीक है। तो मैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की ओर चलती हूँ। आप देख सकते हैं जीवों के विस्तृत प्रकारों की श्रृंखला विस्मयकारी है। असाधारण निवास स्थान, चाहे वे ठंडे पर्वत, पर्णपाती वन, महासागर, अलवणीय यानी कि मीठे जल वाली झीलें, मरुस्थल अथवा गर्म झरना जिनमें जीव रहते हैं, ठीक है। इन सभी, अ, जो जगह हैं ये, ठीक है, इनमें रहने वाले जितने भी जीव हैं, जैसे कि सड़क पर दौड़ते घोड़े, प्रवासी पक्षियों, घाटियों में खिलते फूल अथवा आक्रमणकारी शार्क की सुंदरता का आह्वान करती है। तो इतने सब जगहों में अलग-अलग तरह के जीव पाए जाते हैं, ठीक है। अर्थात इतने सभी विपरीत स्वभाव वाले जीवधारी इस जगत में प्रवास करते हैं, इसे ही तो जी जीव जगत कहते हैं। आई होप कि आपको ये पैराग्राफ समझ में आ गया होगा। तो नेक्स्ट पॉइंट की ओर चलते हैं। व्हाट इज ऑर्गेनिजम्स, जीव क्या है? जिनमें जीवन है वही जीव कहलाते हैं। सिंपल सी बात है, जहाँ जीवन ही नहीं है वो तो निर्जीव हो गए, और अगर जीवन है तो वो जीव है। नेक्स्ट टॉपिक आता है जीवन क्या है, व्हाट इज लाइफ। मैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की ओर चलती हूँ। संगठित पदार्थ, सजीव पदार्थ या भूत द्रव्य की जैव दशा ही जीवन है। कोई एक संगठित पदार्थ है, ठीक है, जो एक रूप में बना हुआ है, ठीक है, अब उसमें जैव दशा है उसे ही जीवन कहते हैं। अगर जैव दशा नहीं है तो कोई भी मैटर है तो वो रखा है तो बस रखा है, तो वो निर्जीव हो गया। लेकिन ऐसा संगठित पदार्थ जिसमें जैव दशा दिख रही है, जिसमें कुछ क्रियाएं दिख रही होती हुई, तो वो उसमें जीवन है।
वास्तव में जीवन जीवधारियों के पदार्थ में उत्पन्न होने वाली एक विशेष प्रकार की ऊर्जा या शक्ति है कि जीवधारियों में जो एक स्पेशल टाइप की जो एनर्जी दिखती है, ठीक है, वो एनर्जी ही जीवन है। फिर नेक्स्ट टॉपिक है हमारा कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स, जीवों के लक्षण या ये कह सकते हैं सजीवों के लक्षण, ठीक है। तो इनके लक्षण में सबसे पहला लक्षण आता है ग्रोथ, वृद्धि, ठीक है। तो ये मतलब कहने का ये है कि सभी जीव जो हैं वृद्धि करते हैं। जीवित जीव द्रव्यमान और संख्या में बढ़ते हैं। एक बहुकोशिकीय जीव कोशिका विभाजन द्वारा अपना द्रव्यमान बढ़ाता है। कहने का मतलब इसका ये है कि जितने भी जीवित जीव हैं, द्रव्यमान मतलब अपने आकार में, अपने भार में, ठीक है, वृद्धि करते हैं। और संख्या में, संख्या में कैसे करते हैं कि हर जनरेशन में रिप्रोडक्शन होता है तो उन्हीं के ही जैसी संतति उत्पन्न होती जाती है, तो वो अपनी संख्या में भी वृद्धि करते जाते हैं। फिर आगे लाइन है कि एक बहुकोशिकीय जीव कोशिका विभाजन द्वारा अपना द्रव्यमान बढ़ाता है, ठीक है। बहुकोशिकीय जीव यानी कि ऐसे जीव जिनमें कोशिकाएं एक से ज़्यादा होती हैं, ठीक है। तो ऐसे जीवों में क्या होता है कि कोशिकाएं विभाजित होती रहती हैं, मल्टीपल होती रहती हैं, डिवाइड होती रहती हैं, वो आगे ग्रो करती रहती हैं कोशिकाएं। तो जब वो कोशिकाएं जब ग्रो करती हैं तो उनके ग्रो करने से जो उनके ऑर्गन्स हैं वो भी ग्रो करते हैं, जिसकी वजह से उनका आकार भी बढ़ता है और उनका भार भी बढ़ता है। लेकिन पौधों में क्या होता है, पौधों में उनके विभज्योतक क्षेत्र में जीवन भर निरंतर वृद्धि होती है। पौधों में क्या होता है कि जीवन भर वृद्धि होती रहती है। विभज्योतक क्षेत्र जैसे कि उनकी पत्तियां हैं, गिरती हैं फिर नई निकलती हैं, ठीक है। तो ऐसी सारी चीज़ें जीवन भर उनमें वृद्धि होती ही रहती है। लेकिन जानवरों में वृद्धि एक निश्चित उम्र तक ही होती है। जानवरों में हो <clears throat> या कोई भी जीव हो, सॉरी मेरा थोड़ा आज गला ख़राब है तो आप लोग प्लीज़ इसे अवॉइड करें। तो जानवर हो या कोई भी प्राणी हो, कोई भी सजीव हो, ठीक है, उनमें ना वृद्धि एक निश्चित उम्र तक ही होती है। वो जैसे ही वयस्क हो जाते हैं उनकी वृद्धि वहीं रुक जाती है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। एक कोशिकीय जीव भी कोशिका वृद्धि, गति, विकास, प्रजनन आदि सहित जीव की सभी गतिविधियां उपापचय के कारण होती हैं। जो एक कोशिकीय जीव होते हैं यानी जिनमें एक ही कोशिका होती है, ठीक है, ऐसे जीवों में क्या होता है जो कोशिका वृद्धि हो गई और गति हो गया यानी कि उनका मोशन, विकास, जो भी उनका डेवलपमेंट है और जो प्रजनन, जो रिप्रोडक्शन है, ये सारी क्रियाएं जो भी ये गतिविधियाँ हैं ये सब होती हैं लेकिन उपापचय के कारण, मेटाबॉलिज्म के कारण होती हैं, ठीक है। जो विभाजन द्वारा विकसित होते हैं। जीवित जीव शरीर के अंदर कोशिकाओं के निर्माण के कारण आंतरिक वृद्धि दिखाते हैं। तो जीवित जीव क्या करते हैं कि शरीर के अंदर ही उनकी जो कोशिकाएं हैं वो निर्मित होती रहती हैं, जिसकी वजह से उनके अंदर वृद्धि दिखती है। निर्जीव जीव जैसे, निर्जीव जीव कौन से हो गए? जैसे पत्थर, क्रिस्टल, ये भी बढ़ते हैं। ये कैसे बढ़ते हैं? उनकी बाहरी सतह पर, पर समान सामग्री के जुड़ने के कारण, कि कोई फॉरेन बॉडी सब्सटेंस आया और उनमें अटैच हुआ और वो जुड़ गया, तो वो उस तरीके से अपने आकार में वृद्धि कर लेते हैं। फॉरेन बॉडी सब्सटेंस का मतलब ये हो गया कि कोई भी बाहर से कण आया और पत्थर या किसी क्रिस्टल पर बैठा और कुछ टाइम बाद वो धूल मिट्टी मतलब ऊपर पड़ते पड़ते उसी में जम गया और ज्वाइंट हो गया, तो वो पूरा एक उसका आकार बढ़ गया। I hope कि मैं आपको समझा पाई होंगी। फिर नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। नेक्स्ट लक्षण होता है सजीवों का रिप्रोडक्शन, प्रजनन। यह इस तरह के नए व्यक्तियों का निर्माण है, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि जो रिप्रोडक्शन है वो क्या है, वो एक ऐसी क्रिया है कि एक नए व्यक्तियों का सॉरी मैंने एक बोल दिया कि नए व्यक्तियों का निर्माण होता है, ऐसी क्रिया है, ठीक है। वो व्यक्ति इंसानों में भी हो सकते हैं, जानवरों में भी होते हैं, क्योंकि रिप्रोडक्शन सभी जीवों में होता है। व्यक्तियों के अस्तित्व के लिए प्रजनन आवश्यक ही नहीं, बल्कि यह जनसंख्या के स्थायीकरण के लिए भी आवश्यक है। जो प्रजनन क्रिया है ये सिर्फ किसी भी जीव का अपना अस्तित्व बनाए रखने के लिए ही आवश्यक नहीं है, बल्कि उनको अपनी आबादी बनी रहे, आबादी में उनकी जो जनसंख्या है उसमें कोई कमी ना आए, उसके लिए भी ज़रूरी है। बात करते हैं लैंगिक प्रजनन की। तो लिखा है लैंगिक प्रजनन में दो माता-पिता समान प्रकार के व्यक्तियों का उत्पादन करने के लिए शामिल होते हैं, ठीक है। जो लैंगिक प्रजनन होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, इसमें क्या होता है कि दो पेरेंट्स बॉडी होती है, एक फीमेल और एक मेल, ठीक है। तो उनके फ्यूज़न से एक न्यू पर्सन बनता है, ठीक है। फिर अलैंगिक प्रजनन में क्या होता है कि एकल माता पिता यानी कि सिंगल पेरेंट ही होता है, उसके ही थ्रू उसके ही जैसी एक संतति उत्पन्न होती है। अलैंगिक प्रजनन विखंडन, किण्वन, पुनर्जनन, वनस्पति प्रसार द्वारा हो सकता है। देखिए इस पॉइंट में आपको ये बताया जा रहा है कि अलैंगिक प्रजनन कितने प्रकार का होता है। अभी मैं यहाँ पे सिर्फ आपको इंट्रो दे रही हूँ, फिर जैसे ही आगे चैप्टर्स और टॉपिक्स हमारे बढ़ते रहेंगे फिर मैं वन बाय वन सबको मैं एक्सप्लेन करके आपको बताती रहूँगी, ठीक है। तो अलैंगिक प्रजनन कितने टाइप से होता है? विखंडन से, फिजन के थ्रू, किण्वन से यानी फर्मेंटेशन के थ्रू, पुनर्जनन यानी कि रीजनरेशन के थ्रू, वनस्पति प्रसार यानी कि वेजिटेटिव प्रोपेगेशन के थ्रू, ठीक है।
फिर आता है कोशिकीय जीवों में वृद्धि और जनन समान है। जो कोशिकीय जीव होते हैं जिनमें कोशिका पाई जाती है, ठीक है, उनमें जो वृद्धि है और जो जनन है ये एक समान है। कई जीव ऐसे होते हैं जैसे खच्चर हो गया, अनिषेक मधुमक्खियाँ हो गई, यानी जो कार्यकर्ता वाली मधुमक्खियाँ होती जिनका काम होता है कि फूलों से रस निकालना और शहद बनाना वगैरह, ठीक है, जो कि रानी नहीं होती है, ठीक है। तो जो कार्यकर्ता मधुमक्खियाँ होती हैं ये अनिषेक होती हैं, यानी इनफर्टाइल होती हैं, या और शुद्ध हिंदू हिंदी में बोलूँ तो इन्हें बांझ कहते हैं, ठीक है। और कुछ अनिषेक मानव जोड़े प्रजनन नहीं करते हैं, ऐसे जीव प्रजनन नहीं करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट की ओर चलते हैं। इसलिए प्रजनन, सॉरी मुझसे बाई मिस्टेक क्लिक हो गया, वर्ड में मुझसे हो गया था सिलेक्ट। इसलिए प्रजनन जीवित जीवों की एक सर्वसमावेशी विशेषता नहीं है। हालांकि कोई भी निर्जीव वस्तु में पुनरुत्पादन या दोहराने की शक्ति नहीं होती है, ठीक है। इसलिए प्रजनन जीवित जीवों की एक सर्वसमावेशी विशेषता नहीं। कहने का मतलब ये है, सर्वसमावेशी का मतलब ये होता है कि हम ये नहीं कह सकते कि सभी जीव प्रजनन करते हैं या सभी जीवों की क्वालिटी प्रजनन है, क्योंकि खच्चर या कुछ अनिषेक मानव जोड़े हो गए और वो वर्कर बीज हो गई, ठीक है, हनी बी जो होती हैं, तो कुछ ऐसी होती हैं जो कि इनफर्टाइल भी ऐसे जीव होते हैं तो वो प्रजनन नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट की ओर चलते हैं। मेटाबॉलिज्म, उपापचय, यानी कोशिकाओं के आंतरिक भाग में विभिन्न प्रकार के अणुओं के बीच विशिष्ट अंतःक्रिया के कारण किसी व्यक्ति में होने वाली सभी प्रकार की रासायनिक प्रतिक्रियाओं का कुल योग उपापचय कहलाता है। कहने का मतलब ये है कि जो कोशिकाएं हैं उनके आंतरिक भाग में कई तरीके के अणु होते हैं और उन अणुओं के बीच में, उन अणुओं में आपस में क्या होता है कि कुछ क्रिया हो रही होती है, जिसे अंतःक्रिया हम कहते हैं, ठीक है। कुछ क्रिया हो रही होती है, उस क्रिया के कारण व्यक्ति में होने वाले सभी प्रकार की रासायनिक प्रतिक्रियाओं, तो उस क्रिया के कारण एक व्यक्ति में क्या होता है कि कई सारी रासायनिक प्रतिक्रियाएं भी होती हैं। तो वो जो कई सारी रासायनिक प्रतिक्रियाएं होती हैं, उन सभी रासायनिक प्रतिक्रियाओं का अगर कुल योग देखा जाए, उस कुल योग को उपापचय कहते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है वृद्धि, गति, विकास, प्रजनन आदि सहित जीव की सभी गतिविधियां उपापचय के कारण होती हैं। उपापचय दो प्रकार का होता है, एक अपचय और दूसरा उपचय।
बात करते हैं उपचय की। उपचय में क्या होता है? उपचय में प्रकाश संश्लेषण जैसे जीव के द्रव्यमान को बढ़ाने के लिए सभी निर्माण प्रतिक्रियाएं शामिल हैं। ठीक है, कि जैसे कि प्रकाश संश्लेषण से पौधे अपना भोजन बनाते हैं, ठीक है, या फिर जो भी जीव अपना द्रव्यमान बढ़ाने के लिए कुछ भी निर्माण वाली प्रतिक्रियाएं करते हैं, ठीक है, तो इन सब क्रियाओं को उपचय कहते हैं। अपचय में क्या होता है कि अपचय में विघटन प्रतिक्रियाएं शामिल होती हैं, जैसे श्वसन, पाचन आदि। तो इस टाइप की क्रियाओं को क्या कहते हैं? अपचय कहते हैं। कोई भी निर्जीव वस्तु उपापचय नहीं दिखाती है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कोई भी निर्जीव वस्तु में उपापचय नहीं होता है। फिर फोर्थ पॉइंट पे आते हैं, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन, कोशिकीय संगठन। कोशिकाएं सभी जीवित चीज़ों की निर्माण खंड हैं। कोशिकाएं सभी जीवित चीज़ों की निर्माण खंड है, यानी कि जितने भी जीव हैं, जितने भी सजीव हैं, ठीक है, इस जगत में उन सभी का शरीर कोशिकाओं से ही बनता है। इसीलिए आपने नाइन्थ और टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा होगा कोशिका जीवन की इकाई, और आपके इंटर में भी है ये कोशिका जीवन की इकाई, ठीक है। तो इसीलिए कोशिका को जीवन की इकाई कहते हैं, क्योंकि कोशिकाओं से ही मिलकर के हमारा शरीर बना रहता है, चाहे वे पौधे हों या वो जानवर हों या मनुष्य। एक कोशिकीय जीव एक कोशिका से बने होते हैं, जबकि बहुकोशिकीय जीव लाखों कोशिकाओं से बनते हैं। ठीक है, ये पॉइंट मैं आपको ऊपर एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। फिर नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं, कोशिकाओं में प्रोटोप्लाज्म यानी कि जीवित पदार्थ, लिविंग मैटर, ठीक है, कह सकते हैं इसे, और कोशिका अंगक, कोशिका अंगक यानी कि ऑर्गेनेलीज। कोशिकाओं में प्रोटोप्लाज्म होता है और कई सारे ऑर्गेनेलीज होते हैं जो सेलुलर स्तर पर, जो कि जो कोशिकी एक लेवल होता है, ठीक है, सेलुलर लेवल पर कई गतिविधियां करते हैं और परिणाम स्वरूप विभिन्न जीवन प्रक्रियाएं होती हैं। और उनके परिणाम से क्या होता है कि हमारे जीवन की जितनी भी प्रक्रियाएं हैं, जो भी प्रोसेस हैं, वो उनके ही परिणाम स्वरूप हो पाती हैं। ठीक है, हाथ हिलाने से लेकर के सिर हिलाने तक, वो हमारे वॉक करने तक, ये सभी क्रियाएं कोशिकाओं के ही क्रियाओं का फलस्वरूप है। ठीक है, तो फिफ्थ पॉइंट की बात करते हैं, कॉन्शियसनेस यानी कि चेतना। कॉन्शियसनेस, चेतना समझ सकते हैं आप। ठीक है, तो इसमें यह है कि यह है परिवेश की जागरूकता और बाहरी उत्तेजनाओं का जवाब है। बाहरी उत्तेजनाएं भौतिक, रासायनिक या जैविक हो सकती हैं। ठीक, कहने का मतलब ये है, यह परिवेश की जागरूकता और बाहरी उत्तेजनाओं का जवाब है। कहने का मतलब कॉन्शियसनेस वो होता है कि जैसे कुछ भी आ, मतलब चल रहा है आसपास और वो हमें पता चलना चाहिए, हम उसके लिए कितना सचेत हैं, कितना जागरूक हैं, ये चीज़ हो गई। ठीक है, वो भौतिक भी हो सकता है, रासायनिक भी हो सकता है और जैविक भी हो सकता है। पौधे प्रकाश जल, गुरुत्वाकर्षण, प्रदूषण आदि के प्रति भी अनुक्रिया करते हैं। पौधे किसके प्रति अनुक्रिया करते हैं? प्रकाश के प्रति करते हैं, जल के प्रति करते हैं, गुरुत्वाकर्षण के प्रति भी करते हैं और प्रदूषण के प्रति भी करते हैं। भाई प्रकाश से क्या करते हैं पौधे? प्रकाश संश्लेषण करते हैं। और जल से क्या करते हैं? जल को मिट्टी से खींचते हैं और गुरुत्वाकर्षण के कारण ही वो ज़मीन से परमानेंटली अटैच रहते हैं। और जब भी प्रदूषण होता है तो वो पौधों में उनका काट देना या ऐसा कुछ भी कर देना, तो इस वजह से प्रदूषण होता है। ठीक है, विभिन्न प्रकार की उत्तेजनाओं के लिए यूकैरियोटिक प्रतिक्रिया के लिए सभी जीवित जीव प्रोकैरियोटिक। ठीक है, आगे मैं नेक्स्ट वाले पॉइंट पर चलती हूँ। मनुष्य ही केवल ऐसा जीव है, मनुष्य ही केवल एक ऐसा जीव है जो स्वयं के बारे में जागरूक है। कोई भी जीव इस धरती पे, मैं कहती हूँ कोई भी प्राणी हो, कोई भी जीव हो, किसी भी प्रजाति का हो, किसी भी जाति का हो, वो खुद के लिए उतना जागरूक नहीं है जितना कि मनुष्य है। रोटी, कपड़ा, मकान, ये सभी आवश्यकता किसके लिए है? जानवरों के लिए तो है नहीं, है ना, मनुष्य के लिए ही है। क्योंकि जानवरों को ना तो मकान चाहिए, ना ही रोटी चाहिए, ना ही कपड़ा। हाँ, रही बात उनको अपना पेट भरने की, वो तो जंगल में रहते हैं, किसी ना किसी तरीके से अपना एक फूड चैन है उसके अकॉर्डिंग भरते रहते हैं, ठीक है। लेकिन ये एक आवश्यकता है, जो भी जागरूकता है वो एक मनुष्य में ही है। चेतना इसलिए जीवित जीवों की परिभाषित संपत्ति बन जाती है। तो आज के लिए बस इतना ही। मेरा आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और सभी स्टूडेंट्स को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। So thank you.